अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of capital smart city. आज की इस वीडियो में जिस सेक्टर के हवाले से हम डिस्कस करेंगे उस सेक्टर का नाम है Overseas Central Sector F. जैसे कि मैंने प्रीवियसली सेक्टर ए से लेकर सेक्टर ई तक तमाम वीडियोस बना दी हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अदरवाइज़ मैं बाद में ट्राई करूँगा कंपाइल्ड वीडियो पूरे ओवरसीज़ सेंट्रल की, जब सारे ब्लॉक्स मुकम्मल हो जाएंगे तो कंपाइल्ड वीडियो भी पोस्ट कर दूँ, तो उसमें आपको उसमें प्रॉपरली डिटेल्स मिल जाएंगी जिन मेंबर्स के दूसरे सेक्टर्स में प्लॉट हैं, specifically from sector A to sector E. आज के इस वीडियो में सेक्टर एफ के बारे से हम जो डिस्कस करेंगे, जो मेंबर्स के सवाल सबसे ज़्यादा मेरे पास आते हैं, सबसे पहला सवाल ये है, क्या सेक्टर एफ की लैंड प्रोक्योर्ड है या नहीं है। नंबर वन, सेक्टर एफ की लैंड प्रोक्योरमेंट के अलावा सेक्टर एफ में इंटरचेंज से डिस्टेंस, इंटरचेंज के डिस्टेंस के साथ साथ एक्चुअल जो सेक्टर एफ में डेवलपमेंट हो रही है वो कितनी हुई है। जो वीडियो आप इस जो फुटेज आप इस वीडियो में देखेंगे वो तमाम के तमाम जो फुटेज है वो नाइन्थ july 2023 की फुटेज है और इसमें आपको मोस्ट अपडेटेड जो साइट की व्यू जो पिक्चर है या अपडेट है वो मिल सकेगी। अब सेक्टर एफ की अगर बात करें, सेक्टर एफ की लोकेशन की पहली बात, सेक्टर एफ जो है मेन 400 फुट रोड के ऊपर लोकेटेड है और सेक्टर एफ जो है वो जो पब्लिक ब्लॉक हैं, यानी कि जो ब्लॉक सोसाइटी की तरफ से ऑफिशियली बैलेट किए गए हैं, सेल किए गए हैं, उनमें से सबसे नज़दीकी ब्लॉक जो इंटरचेंज किया सेक्टर का नाम है सेक्टर एफ। सेक्टर एफ में वैसे जैसे ओवरसीज़ ईस्ट का सेक्टर एफ था कि वहाँ पे मिक्स कटिंग के प्लॉट थे, वैसे सोसाइटी capital smart city की अच्छी बात यह है कि जो ब्लॉक होता है उस स्पेसिफिकली ब्लॉक में उसी कटिंग के प्लॉट होते हैं। जैसे ए ब्लॉक है वहाँ पे फॉर एग्जांपल बारह मरला के प्लॉट हैं, सी बी ब्लॉक है कनाल के, सी ब्लॉक कनाल के, डी ब्लॉक ई ब्लॉक पाँच मरला, कोई सात मरला के भी हैं। इस तरह एक कैटेगरी के प्लॉट्स रखे जाते हैं। इस सेक्टर में मिक्स यूज प्लॉट हैं, जैसे कि ओवरसीज़ ईस्ट सेक्टर एफ था, इसी तरह का Overseas Central Sector F की लोकेशन है कि इनमें प्लॉट कहाँ पे आते हैं। राइट now जो फुटेज आप देख रहे हैं ये सात मरला की फुटेज है और सात मरला की ये वाली जो लैंड है ये स्पेसिफिकली प्रिक्योर्ड नहीं है। मैं स्पेसिफिकली स्ट्रीट वाइज और प्लॉट वाइज जब मैप एक्सप्लेन करूँगा तो आपको काफ़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी। मैं इस तरह से कहूँगा कि सेक्टर एफ का सिक्सटी परसेंट एरिया ऐसा है जो प्रिक्योर्ड है, जो आपको कुछ कटिंग हुई नज़र आ रही है, यानी कि जिस जगह पर आपको ग्रीनरी नज़र आ रही है ये तो डेफिनेटली लैंड प्रिक्योर्ड नहीं है, क्योंकि अदरवाइज प्रिक्योर्ड होती तो सोसाइटी के बिल्कुल 400 फुट रोड के ऊपर की ज़मीन है। सोसाइटी सबसे पहले प्रायोरिटी पे जितनी बड़ी मशीनरी इस वक्त साइट पे काम कर रही है, जितनी बड़ी मैन पावर है एच आर एल के पास, डेफिनेटली इस सोसाइटी इस पार्ट को सबसे पहले प्रायोरिटी पे डेवलप करते। तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सेक्टर एफ का 40 से 35 परसेंट एरिया ऐसा जो लिटिगेटेड है, रिमेनिंग एरिया जितना है उसमें तमाम एरिया जो लैंड क्लियर्ड है, एटलीस्ट ब्राउनिंग हो चुकी है। अब ब्राउनिंग के अलावा लैंड के ये जो ये फुटेज है ये लीनियर पार्क की फुटेज है। लीनियर पार्क है बेसिकली डिवाइड करता, लीनियर पार्क की फुटेज भी थोड़ी सी बीच में ऐसी है जो पार्ट मिसिंग है, लेकिन लीनियर पार्क बेसिकली डिवाइड करता है दो तरह की कटिंग के प्लॉट को। एक तरफ आपके सात मरला के प्लॉट हैं, दूसरी तरफ आपके जो प्लॉट आते हैं वो बारह मरला और दस मरला के प्लॉट आते हैं। दस मरला पैंतीस बाय पैंसठ स्क्वायर यार्ड में आप कह लेंगे तकरीबन two hundred fifty square yard. बारह मरला जो प्लॉट है वो आता है पैंतीस sorry forty by sixty eight square yards में अगर बात करें तकरीबन आपके तीन सौ गज़ का प्लॉट, और अगर बात करें सात मरला प्लॉट की तो तीस बाय तिरपन का प्लॉट है, thirty by fifty three square yards में बात करें तो one hundred seventy five year square yards. मरलों में सात मरला, दस मरला और बारह मरला की कटिंग्स है इस सेक्टर में। लोकेशन वाइज सेक्टर एफ की अपनी प्रोमिनेंसी है, सेक्टर एफ की लोकेशन को आप डिनाई नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि सेक्टर एफ वहाँ पे लोकेटेड है स्पेसिफिकली बारह मरला और दस मरला के प्लॉट जो सबसे प्राइम लोकेशन काउंट होती है। सबसे प्राइम लोकेशन इन सेंस ऐसे कि आपको एक साइड पे 180 फुट का रोड मिलता है, सामने 400 फुट का रोड मिलता है, बैक साइड पे दोबारा 180 फुट रोड है, रिंग रोड। उसके अलावा लेफ्ट साइड पे आपके डॉक्टर इनक्लेव और वहाँ से आप इजी पैसेज लेके आज की डेट में, ये फिजिकली जो फुटेज है ये नाइन जुलाई की है, तो आज की डेट में भी आप एग्जिट लेके एम टू मोटरवे पे जा सकते हैं, क्योंकि सोसाइटी का जो इंटरचेंज ऑपरेशनल हुआ है वो इस पॉइंट से सबसे नज़दीकी पॉइंट बनता है। तो ये सेक्टर एफ की खास प्रोमिनेंट बात है। दूसरी प्रोमिनेंट बात यह है कि सेक्टर एफ जो capital smart city का जीरो पॉइंट है या capital smart city की सबसे एक्सपेंसिव प्रॉपर्टीज़ जहाँ पे होंगी या सबसे जो आप कह लें कि लग्जरी सेक्टर होगा वो होगा गोल्फ कोर्स। तो गोल्फ कोर्स के बिल्कुल अपोजिट साइड पे लोकेटेड है। सेक्टर एफ की मैं दोबारा बात कर दूँ कि थर्टी फाइव सिक्सटी फाइव की रेशियो है, वो अब मैप पे एक्सप्लेन करूँगा स्ट्रीट वाइज तो आपको ज़्यादा क्लियरली अंडरस्टैंड हो जाएगा। वैसे ओवरऑल चूँकि ब्राउनिंग वाला पार्ट और ग्रीन वाला पार्ट आपको नज़र आ रहा है तो शायद ग्रीन वाला पार्ट ज़्यादा नज़र आ रहा हो, लेकिन ये फैक्चुअली गलत है। फैक्चुअली जो सबसे ज़्यादा इस वक्त डेवलपमेंट हुई है वो तकरीबन दस मरला और बारह मरला के प्लॉट तकरीबन मोस्टली क्लियर्ड हैं। सेवन मरला के प्लॉट जो हैं, बारह मरला की पहली दो स्ट्रीट्स हैं वो कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, बाकी जो स्ट्रीट्स हैं वो सारी क्लियर्ड हैं। सात मरला की स्ट्रीट्स की बात करें तकरीबन दो तीन स्ट्रीट्स ही बनती हैं, वो क्लियर्ड नहीं है। बाकी जो बैक साइड पे प्लॉट्स हैं एक सौ अस्सी फुट रोड पर जो कमर्शियल हैं आठ मरला चार मरला वाले, उनकी प्रोक्योरमेंट अभी तक लैंड की नहीं हो सकी। फ्यूचर में जब वो प्रोक्योरमेंट होगी तो डेफिनेटली उस हवाले से भी अपडेट कर दूंगा। याद रखिए अगर यहाँ पे लैंड की प्रोक्योरमेंट आज की डेट में नहीं है, it doesn't mean कि यहाँ पे कभी नहीं होगी। यहाँ पे लैंड की प्रोक्योरमेंट सोसाइटी के लिए ज़्यादा बड़ा मुश्किल टास्क नहीं है। उसकी वजह यह है कि capital smart city की जहाँ पे लोकेशन है वहाँ पे ये चीज़ें जो है वो नॉमिनल सी हैं कि यहाँ पे लैंड की जो प्रोक्योरमेंट है वो इतनी मुश्किल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कोई centre downtown Islamabad zero point तो है नहीं कि यहाँ पे ज़मीन जो है वो डेढ़ करोड़ रुपये मरला हो, तो ऐसी तो बात है नहीं। तो डेफिनेटली सोसाइटी यहाँ पे प्रोक्योरमेंट आज नहीं कर रही, लेकिन फ्यूचर में जाके ये मुकम्मल हो जाएगा। तो इसमें मेंबर को ज़रा भी अपसेट या डिप्रेस होने की ज़रूरत नहीं है कि हमारे प्लॉट की लैंड का इशू है या इस तरह की बातें। फ्यूचर में जाके अगर आपका प्लॉट यहाँ पे है और रिटेन करते हैं, मैं इस बात पे हंड्रेड परसेंट कह लें कि एग्रीड हूँ कि फ्यूचर में सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट होगा जो in terms of investment, in terms of end user सबसे ज़्यादा बेनिफिट्स होगा, that sector would be sector F. अब देखते हैं जी गूगल अर्थ लोकेशन पे कि सेक्टर एफ का कौन सा पार्ट है जो प्रिक्योर्ड है, कौन सा पार्ट है जो प्रिक्योर्ड नहीं है, सो फार एंड सो ऑन। तमाम बातें आप वीडियो में आगे गूगल अर्थ की वीडियो में डिस्कस करते हैं। स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देख सकते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो स्पेसिफिकली वो इस सेक्टर के हवाले से सेक्टर एफ, मैं भी आपको इसकी तमाम चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये सबसे जो क्रिटिकल पॉइंट है वो ये है कि सेक्टर एफ की लोकेशन, यानी सेक्टर एफ के जो इंटरचेंज से डिस्टेंस है वो कितना बनता है। अगर मैं सेक्टर एफ का इंटरचेंज से डिस्टेंस लगाऊं और सबसे पहले मैं जो चीज़ यूज़ करूँगा वो स्केल होगा कि आप कितने किलोमीटर का डिस्टेंस पे हैं from the main M two motorway. तो सेक्टर एफ की जो एग्जैक्ट स्टार्टिंग पॉइंट बनता है, जिस जगह से स्टार्ट होता है smart sector F overseas central का, that point is one point eight three kilometre from the M two motorway interchange. अगर मैं चार सौ फुट वाली रोड को कंपेयर करूँ कि सेक्टर एफ चार सौ फुट रोड से कितना डिस्टेंस बनता है, तो चार सौ फुट रोड के डिस्टेंस के हिसाब से जो सेक्टर एफ का डिस्टेंस बनता है वो मैं आपको मेजर करके दिखा देता हूँ।
सेक्टर F का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो उसका डिस्टेंस बनता है तकरीबन two point four nine kilometre, पौने दो किलोमीटर या ढाई किलोमीटर गैप्स हैं दोनों रास्ते आपने देखे हैं कि अगर यहाँ से आते हैं सेक्टर F के अंदर तो आपको ये वाला रास्ता मिलता है। इसके अलावा बात करें सेक्टर F की ओवरऑल लोकेशन की, उसमें चार साइड्स की कि इसमें चारों साइडों पे क्या चीज़ लोकेटेड है। ये ये रूट बनता है चार सौ फुट रोड से, लेकिन राइट now अगर आपने सेक्टर F में जाना है, मैं वो वो रूट भी दिखाता हूँ आपको कि सेक्टर F में जाने के लिए क्या रास्ता बनता है। सेक्टर F में अगर इंटरचेंज से आप आते हैं और आप via doctor enclave sector F में एंटर होते हैं, ये जो रूट मैं मेजर कर रहा हूँ ये आज की डेट में अगर किसी इंडिविजुअल को भी आने वाले दिनों में सितंबर में possession ऑफर होता है तो तब तक 400 फीट रोड वाला पार्ट शायद ना मुकम्मल हुआ हो, लेकिन आपको बाय एनी मीन्स ज़ाहिर सी बात अगर आपने घर बनाना है तो आपको अपने प्लॉट तक तो आना ही पड़ेगा। तो उस पॉइंट तक डिस्टेंस जो बनता है सेक्टर F का, ये सेक्टर F का स्टार्टिंग पॉइंट है। अगर सेक्टर F के स्टार्टिंग पॉइंट तक देखें डिस्टेंस, ये डिस्टेंस जो बनता है सेक्टर F के स्टार्टिंग पॉइंट पे मेरा ख्याल है two point one seven kilometre, दो किलोमीटर के डिस्टेंस पे आप बैठे हुए हैं main M two motorway interchange से, तो I think so कि it's a very reasonable location in that regard. ये मैंने प्रॉपरली वो जो रूट बनता है ना, यानी कि जिससे उतर के आप आज की डेट में हम क्योंकि साइट रूटीन में विजिट करते हैं, जो वीडियो आप देख रहे हैं ये कल इसी रूट से गुजर के रिकॉर्ड की गई है, तो डेफिनेटली ये ईजी तरीन एक्सेस पॉइंट बनता है आपका इंटरचेंज से two point one seven kilometre, that is nothing, यानी कि आप पैदल वॉक करके जा सकते हैं इंटरचेंज पे, इतना नज़दीकी इंटरचेंज है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि ये इंटरचेंज जो है मैंने इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड पॉइंट सबसे पहले इंटरचेंज क्यों रखा, क्योंकि इंटरचेंज के हाईलाइटेड पॉइंट है ये वाला रोड, यहाँ पे एग्जिट पॉइंट जो प्रॉपरली रेडी हो चुका है, ये प्रॉपर स्ट्रीट कारपेट हो चुकी है और स्ट्रीट कारपेट के साथ साथ इसको सोसाइटी ने वाइड भी किया है, यानी कि अगर लेट से आप स्मार्ट सिटी में एंटर होते हैं, इस पॉइंट से आप एंटर होंगे, इस पॉइंट तक जाएंगे, ये लूप बनी हुई है यहाँ पे, यहाँ पे टोल प्लाजा है, मैं वन सेकेंड इसको ज़रा मैप को दोबारा दिखा दूँ, ये आपका टोल प्लाजा का एरिया है, क्रॉस करते हैं ये लूप है, इस लूप को क्रॉस करते हुए आप इस जगह पे आते हैं और यहाँ से ब्रिज को क्रॉस करके मोटरवे के अपोजिट साइड जाते हैं और अपोजिट साइड पे जाके इस पॉइंट पे एग्जिट पॉइंट बना हुआ है जहाँ से आप स्मार्ट सिटी से अभी फ्यूचर में जाके ओपन हो जाएगा। तो जो भी मेंबर स्मार्ट सिटी में प्लॉट रखते हैं, ओन करते हैं, उनके लिए बेनिफिशियल न्यूज़ ये है कि स्मार्ट सिटी का इंटरचेंज उनके लिए मुकम्मल ऑपरेशनल होगा। They don't have to travel to Chakri and come back again. उनके पास आसान तरीन रूट जो होगा वो ये वाला होगा। Let's one से आप एक दफ़ा वंस एंटर हुए, आप इसमें एंटर होने के बाद इस पॉइंट से आप आउट हुए और यहाँ पे जाने के बाद आप दोबारा एग्जिट ले सकते हैं, वेरी ईजी। क्योंकि इस लिहाज से अब देखा जाए तो फ्यूचर में स्मार्ट सिटी क्यों बेनिफिशियल है, स्मार्ट सिटी को मैं कितना इंडोर्स करता हूँ या रीज़न क्या है इस इंडोर्समेंट की, वजह यह है कि स्मार्ट सिटी एक प्रोजेक्ट है जो मोटरवे को अपने अंदर ले आया है, यानी मोटरवे प्रोजेक्ट के सेंटर से गुजर रहा है। आप इमेजिन करें ये जो लैंड आपको नजर आ रही है ये स्मार्ट सिटी की प्राइम टू की ज़मीन है, इस तरफ लैंड प्रोक्योरमेंट जो आपको ब्राउन नजर आई है, ये आपको रूम नजर आ रहा होगा, इस पर एफ डी एच लिखा हुआ है, ये एफ डी एच है, ये एफ डी एच है। इस तरफ आ जाएँ एफ डी एच, ये मोटरवे की मैं अपोजिट साइड काउंट करवा रहा हूँ, मैं फ्यूचर में कभी वीडियो बना दूंगा इस पर। इस तरफ आ जाएँ, अभी ये इमेजेस अपडेटेड नहीं है, याद रखें जो इमेजेस आपको नज़र आ रही हैं गूगल अर्थ पे ये दिसंबर की इमेजेस हैं, दिसंबर 2022 की इमेजेस हैं, तो ज़ाहिर सी बात है अभी सेवन मंथ्स पुरानी इमेजेस में ये सारा एरिया प्रिक्योर्ड है। ये प्रॉपर रूम नज़र आता है आपको, इस पर आप मोटरवे से गुजरेंगे तो एफ डी एच की ब्रांडिंग नज़र आएगी आपको। तो फ्यूचर में मोटरवे स्मार्ट सिटी के प्रोजेक्ट के अंदर से गुजर रही है, तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है कि आपका प्रोजेक्ट जो है वो बेसिकली इतना शानदार है कि पाकिस्तान की सबसे फ्लैगशिप रोड जो है, इतना फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है कि पाकिस्तान की सबसे फ्लैगशिप रोड जिसको पाकिस्तान में मतलब कोई इंडिविजुअल नहीं टाल सकता कि यार मोटरवे से अच्छी कोई रोड बनी हुई है, वो रोड जो है आपके प्रोजेक्ट के दरमियान से गुजरती है, तो इससे अच्छी बेनिफिशियल बात किसी मेंबर के लिए नहीं हो सकती। इसके अलावा अच्छी बात और ये है कि स्मार्ट सिटी वाले इस एरिया से गली जागीर वाली साइड से प्रोक्योरमेंट स्टार्ट करके इस तरफ आ रहे हैं, तो स्मार्ट सिटी फ्यूचर में बहुत बड़ा प्रोजेक्ट होगा। रावलपिंडी इस्लामाबाद छोड़ें, यहाँ से जितनी हाउसिंग सोसाइटी है सबको मिला लें तो रावलपिंडी इस्लामाबाद में सब मिलाने से बाद भी capital smart city से बड़ा प्रोजेक्ट होगा, क्योंकि फिजिकली फोर्टी थ्री थाउजेंड कनाल तो आज ज़मीन डेवलप है। यहाँ पे ये क्लेम नहीं करता हमारे प्रोजेक्ट की ज़मीन जो है चालीस हज़ार कनाल होगी, तरतालीस हज़ार दो सौ चौबीस कनाल आज आपको गूगल अर्थ पे वेरीफाइड लैंड मिलती है जो डेवलप हो चुकी है। तो let's not get into the fact से कौन सा प्रोजेक्ट कितना डेवलप कर रहा है। इस प्रोजेक्ट की आप सेकंड राय नहीं है कि इस प्रोजेक्ट ने फ्यूचर में जाके वाकई बहुत ज़्यादा आगे बूम लेना है। तो जिन मेंबर्स का इन्वेस्टमेंट है definitely they will get the benefit. अब आते हैं जी प्लॉट्स की तरफ, किन एरिया किन सेक्टर्स के प्लॉट सिक्सटी फाइव परसेंट कौन से लोग हैं जिनकी लैंड प्रिक्योर्ड है और थर्टी फाइव परसेंट कौन से लोग हैं जिनकी लैंड प्रिक्योर्ड नहीं है, जिनकी लैंड मिसिंग है। हम स्टार्ट करते हैं जी स्ट्रीट वन से। स्ट्रीट वन पर जाएँ तो आपको ये स्ट्रीट वन है। अब इस पर स्पेसिफिकली मैं प्लॉट नंबर भी बता देता हूँ। अगर स्ट्रीट वन में प्लॉट नंबर देखते हैं आप, लेट से जी मेन वन एटी फीट रोड है, plot number one to plot number eleven, ये स्ट्रीट वन के जो plot number one to plot number eleven है, इनकी लैंड जो है वो प्रिक्योर्ड नहीं है। ये आपको प्रॉपरली गूगल अर्थ पे नज़र आ रहा होगा। मैं इसको ज़रा रिवर्स भी अगर कर दूँ इमेजेस को तो ये देख लें, पहले यहाँ पे सारा एरिया कैसा था, आज एरिया कैसा है, यानी कि ये लैंड रिसेंटली प्रिक्योर्ड हुई है। ये किसकी इमेज है, तो ये तेईस की इमेज है, ठीक है। ये वाला सारा एरिया भी प्रिक्योर्ड हुआ है। लेकिन हम बात करें स्पेसिफिकली सेक्टर एफ की स्ट्रीट वन की, तो स्ट्रीट वन की जो लैंड है इस वाले पार्ट से लेके इस वाले प्लॉट तक, plot number one to plot number eleven is not procured. अगर स्ट्रीट वन, सॉरी ये मेन बुलेवर्ड फेसिंग है, एक सौ अस्सी foot road facing, this land is not procured. Street number one पे जाते हैं, plot number one to plot number eleven, again वही same status, that is not procured. Street number one पे ऑपोजिट साइड, यानी जो ये साइड देखते हैं, plot number one to plot number twelve, इसकी लैंड में अगर देखा जाए तो plot number three to plot number twelve land is not procured. On the other side plot number one and plot number two is fully procured. अगर जाते हैं जी street number one, street number two की बैक साइड पे जाते हैं तो प्लॉट नंबर वन से लेके प्लॉट नंबर इलेवन आता है, प्लॉट नंबर वन से लेके प्लॉट नंबर सेवन तक प्लॉट लैंड है, एट नाइन टेन की नहीं है, इलेवन की फिर लैंड मौजूद है। तो यहाँ भी मैं स्पेसिफिकली प्लॉट पर क्यों जा रहा हूँ ताकि मेंबर्स को, अगर ये वीडियो देख ही रहे हैं, ये वीडियो ज़ाहिर सी बात है लेंथी वीडियो होगी, तो मैं चाहता हूँ कि डिटेल से उनको पता चल सके कि इस वक्त mid sorry first ten days of July यानी नाइन्थ ऑफ जुलाई को उनकी इन्वेस्टमेंट जो है इस वक्त कहाँ स्टैंड करती है। अब आगे हम स्ट्रीट नंबर थ्री पे, स्ट्रीट नंबर थ्री पे देखते हैं plot number one to plot number आपका बनता है इलेवन। होल स्ट्रीट is procured, किसी जगह पे कोई लिटिगेशन नहीं है, तमाम के तमाम स्ट्रीट प्रिक्योर्ड है, सारा एरिया जो है वो ब्राउन भी हो चुका है। स्ट्रीट नंबर थ्री पे ऑपोजिट साइड पे जाते हैं, plot number one to plot number eleven, again same thing, everything is procured और सारा एरिया जो है वो डेवलप भी हो चुका है। सॉरी ये स्ट्रीट थ्री पे plot number fourteen to plot number twenty six है, प्लॉट नंबर फोर्टीन ये है, और प्लॉट नंबर 26 ये है। उसके बाद आगे जाते हैं जी स्ट्रीट नंबर फोर पे, plot number one to plot number thirteen, plot number one to plot number thirteen fully procured और इसमें कोई लिटिगेशन का पॉइंट मौजूद नहीं है, बल्कि ये सेंटर में जो प्लॉट बनते हैं, ये मैं थोड़ी सी गलती कर गया हूँ यहाँ पे, ये शायद कटिंग नहीं हुई, शायद ये रीज़न है, लेकिन ये हो सकता है if I am not mistaken कि ये जो बीच में दो से दो प्लॉट स्ट्रीट थ्री के और दो प्लॉट स्ट्रीट फोर के, इनकी लैंड मिसिंग है। बाकी आगे एंड वाली स्ट्रीट पे जाते हैं तो इसको आप लिटिगेशन नहीं कह सकते क्योंकि लेट से जी ये पहाड़ी थी, इसको पहाड़ी को ज़ाहिर सी बात है ब्लास्टिंग से उड़ाना है, अभी सोसाइटी ने ये नहीं उड़ाया पहाड़ी को, लेकिन उसके साथ जो ज़मीन है आप देखें यहाँ पे सारा एरिया मशीनें लगा के लेट से इसको ब्राउन किया हुआ है, इसकी मिट्टी को कटिंग की हुई, यहाँ से खड्डा किया हुआ है, यहाँ पे ये ब्राउनिंग आपको नजर आ रही है, तो it means ये प्रोक्योर्ड है। Let's go with the positive side कि लैंड प्रोक्योर्ड है, बाकी सोसाइटी जब आने वाले दिनों में इसकी एरिया क्लियर करेगी तो you will get the better picture की चीज़ें कहाँ स्टैंड करती हैं। फिर आते हैं जी आगे, ये डॉक्टर एनक्लेव का ये plot number one to plot number इसका कितना है, प्लॉट नंबर ट्वेल्व, ये डॉक्टर एनक्लेव का पार्ट है, ये इसका पार्ट नहीं है। हाँ ये जो पार्क है, इस पार्क की अगर लैंड की देखी जाए, बात की जाए तो I don't think so कोई और बात करने की ज़रूरत है। वैसे पार्क का साइज़ ही देख लेना कितने कनाल का पार्क है, काफ़ी बड़ा पार्क बन लगता है मुझे ये कि अप्रॉक्सीमेट टू पॉइंट फाइव एकड़, सोलह कनाल का पार्क है जो सेक्टर एफ में मौजूद है। इसमें किसी को दो राय नहीं होनी चाहिए कि सेक्टर एफ के पास मेन बुलेवर्ड भी है, चार सौ फुट रोड भी है, पार्क भी है, लीनियर पार्क भी है। याद रखिए इस लीनियर पार्क की जो विड्थ बनती है, ये जो लीनियर पार्क है ये ढाई सौ फुट वाइड है, यानी आप यहाँ से मेजर कर लें, ये zero point zero seven metre में अगर इसको फीट में देखता हूँ, टू पॉइंट टू फोर्टी फीट का लीनियर पार्क एक ब्लॉक के अंदर, और प्लस इसका fifty feet road, fifty feet road, तो थ्री फोर्टी फीट का रोड तो यहीं पे बन जाता है जो सेंटर ब्लॉक से गुजरता है। अगर नंबर ऑफ पार्क्स काउंट की जाए सेक्टर एफ में, अब यहाँ तक आपको सारे ब्लॉक्स क्लियर हो गया होगा। Plot number one to street, street number one to street number five मैं सारा एक्सप्लेन कर दिया कौन सी चीज़ें कहाँ स्टैंड करती हैं। Park number one, park number two, park number three, park number four, यानी टोटल बारह गलियों के लिए चार पार्क हैं, पांचवा पार्क ये लीनियर पार्क भी बनता है। तो मतलब सोसाइटी ने हमें अपने लिहाज से जितना बेस्ट ऑफ द बेस्ट है देने की कोशिश की है। अब आते हैं जी दोबारा लीनियर पार्क वाली साइड पे। लीनियर पार्क में जहाँ स्टार्टिंग पॉइंट बनता है, जहाँ पार्क है, दैट लैंड इज़ लिटिगेटेड, ये लैंड क्लियर नहीं है। उसके बाद जो अगला प्लॉट बनता है वो बनता है जूनियर स्कूल का फाइव पॉइंट जीरो फोर कनाल का पार्क प्लॉट। ये प्लॉट जो है इसकी लैंड क्लियर्ड है, ब्राउन हो चुकी है। थोड़ा सा पार्ट जो है इसके साथ जो लीनियर पार्क का पार्ट है ये रहता है, लेकिन नीचे वाली लैंड प्रिक्योर्ड है। उसके बाद आता है five point zero five five kanal का मॉस का प्लॉट, वो भी क्लियर्ड है, उसमें ऐसा कोई लिटिगेशन नहीं है। उसके आगे पार्किंग है, पार्किंग के आगे मिनी मार्केट है, मिनी मार्केट का जो प्लॉट है दैट इज़ आल्सो क्लियर्ड, इसमें भी कोई लिटिगेशन मौजूद नहीं है। अब आते हैं सात Marla वाली साइड पे। हियर कम्स द फन कि यहाँ से जो काम है सही स्टार्ट होता है, किस जगह पर लैंड प्रोक्योरमेंट में अभी कंसर्न्स हैं। अब आते हैं जी स्ट्रीट, मैं अपोजिट साइड से स्टार्ट करता हूँ, मेन सीक्वेंस में ही स्ट्रीट नंबर फाइव तक हो गया। अब स्ट्रीट नंबर सिक्स पे जाते हैं। स्ट्रीट नंबर सिक्स पे प्लॉट नंबर आपका बनता है जो अपोजिट साइड यानी फ्रंट बैक ओपन प्लॉट है, उन प्लॉट के नंबर्स बनते हैं plot number thirteen to plot number twenty four. ये जो प्लॉट हैं इनकी लैंड देखी जाए तो इनकी पार्शल लैंड जो है वो तो वैसे ही फिलिंग में आएगी, यानी पीछे वाटर बॉडी है डैम माजिद खान, उसके साथ आधी लैंड है क्लियर्ड है, आधी लैंड जो है वो क्लियर्ड नहीं है, या शायद पूरी नहीं क्लियर। अब इसको क्योंकि यहाँ पे मशीनरी लगी हुई तो नज़र नहीं आ रही, मैं थोड़ा सा रिवर्स करके देखता हूँ इमेजेस को, शायद यहाँ पे कोई अंडरस्टैंडिंग मिल सके। नहीं, ये यस ये प्रिक्योर्ड है, क्योंकि ब्राउन तो हुआ ये, ये ज़ाहिर सी बात है ब्राउन होने के बाद सोसाइटी ने कोई काम नहीं किया तो वहाँ पे सारे पे घास उगाया, तो this could be the procured part. Okay, next is overseas central के पार्ट स्ट्रीट, इसी स्ट्रीट पे देखते हैं सामने वाली साइड पे ये वाली जो प्लॉट्स हैं, plot number one to plot number plot number one to plot number twelve, तकरीबन तमाम के तमाम प्लॉट जो हैं लैंड प्रिक्योर्ड है। मैं थोड़ा सा मैप को रिवर्स कर लूँ, अपडेट मैप में तो सारा पार्ट ग्रीन नज़र आ रहा है और फुटेज में भी ग्रीन था थोड़ा, तो I think ये प्रिक्योर्ड लैंड, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं दो हज़ार इक्कीस वाली फुटेज पे जा रहा हूँ इस इस स्ट्रीट्स को लेके। यहाँ पे अगर लेट से इक्कीस में कोई ब्राउनिंग हुई है तो तेरे पास ज़मीन थी तो ब्राउनिंग की है ना, आज ब्राउनिंग नहीं है, आज यहाँ पे दोबारा घास वगैरह उगी हुई है, ग्रीनरी उगी हुई है, तो डेफिनेटली मे बी मेरे साथ ना चीज़ें इतनी क्लियर अंडरस्टैंड हो रही हूँ, बट डेफिनेटली ये लैंड जो लगता है मुझे कि प्रिक्योर्ड लैंड है। नेक्स्ट पार्ट इज़ आपको ओवरसीज सेंट्रल में आ जाती है street number seven. Street number seven पे जितने प्लॉट्स हैं उसके तमाम के तमाम प्लॉट्स वो भी उसी तरह से हैं। हम दो हज़ार तेईस की फुटेज देखते हैं, इस पे देखते हैं जी स्ट्रीट नंबर सेवन पे प्लॉट नंबर आपका बनता है plot number eleven to plot number twenty two और plot number ten to plot number one. ये जो प्लॉट्स बनते हैं plot number one to plot number ten and plot number eleven to plot number twenty two, तमाम एरिया जो प्रिक्योर्ड है। इसके बाद बात करते हैं इन दोनों तीनों प्लॉट्स की। ये तीनों प्लॉट भी प्रिक्योर्ड हैं, इनका नंबर बनता है आपका plot number one sorry plot number forty two, forty three, forty four, ये तीनों प्लॉट्स भी मुकम्मल प्रिक्योर्ड हैं। अब आते हैं जी स्ट्रीट नंबर एट पे। इसमें स्ट्रीट नंबर एट पे plot number one to plot number seven, ये वाला जो एरिया बनता है इसकी लैंड प्रिक्योर्ड है। प्लॉट नंबर एट नाइन टेन की नहीं है। इसकी बैक वाली स्ट्रीट पे स्ट्रीट नंबर नाइन पे जाते हैं, वही बात है, पहले पहले छः प्लॉट की लैंड है, बाकी लैंड नहीं है, लिटिगेटेड है। कमर्शियल तकरीबन सारे लिटिगेटेड हैं, सिवाय ये शुरू के छः प्लॉट इधर से और छः प्लॉट इधर से, सारे लिटिगेटेड हैं almost. I hope member could understand better. ये दो प्लॉट इनकी लैंड प्रिक्योर नज़र आ रही है, बट let's see क्या होता है जगह। अच्छा जी, स्ट्रीट नंबर नाइन पे आते हैं। स्ट्रीट नंबर नाइन पे बात करें अगर फॉर एग्जांपल तो प्लॉट नंबर आपका one to eleven, one to ten और उसके बाद प्लॉट नंबर इलेवन टू ट्वेंटी। वही बात है कि मिड वाले कुछ प्लॉट्स हैं, सात प्लॉट प्रिक्योर्ड हैं, सात प्लॉट आगे प्रिक्योर्ड नहीं है। ये मैं बात कर रहा हूँ स्ट्रीट नंबर टेन की, ठीक है। और स्ट्रीट नंबर टेन से मुराद है कि आधे पार्ट उस स्ट्रीट के आधे प्लॉट और आधे प्लॉट इस स्ट्रीट के, फिफ्टी फिफ्टी कह लें, ये प्रिक्योर्ड है। स्ट्रीट नंबर इलेवन पे आते हैं अगर, तो स्ट्रीट नंबर इलेवन पे प्रिक्योर्ड है, इसमें ऐसा कोई लिटिगेशन नहीं है। Plot number one to plot number eleven और उसकी बैक साइड है plot number twelve to plot number twenty three, ये सारी लैंड प्रिक्योर्ड है। स्ट्रीट नंबर ट्वेल्व पे आएँ तो वही बात है, plot number eleven to plot number twenty two one to plot number twenty two. इनमें देखा जाए तो सारी लैंड क्लियर्ड है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बस ये प्लॉट नंबर ट्वेंटी वन और जो बैक साइड वाले प्लॉट हैं, स्पेसिफिकली जो मेन रोड फेसिंग प्लॉट है twenty two and twenty one and twenty, इनके लैंड में थोड़े से इश्यूज़ हैं। मेन जो इश्यूज़ हैं वो एक्सेस वन रोड जो ये वाला पार्ट है जो आगे चार सौ फुट रोड का ये जो ये राउंड अबाउट है ना, यानी कि आपको यहाँ से अंडरस्टैंड हो जाएगा, ये चार सौ फुट रोड का ये सेंटर में राउंड अबाउट है। ये ये जो राउंड ये रोड है ये लीड कर रहा है इस जगह से, ये जो एग्जेक्टिव का ब्रिज है ऐसा आगे जो ओवरसीज़ प्राइम है और उससे जाके चक्री रोड को जाके अटैच होते हैं इस पार्ट पे, ये सारा पार्ट इसको लीड कर रहा है। तो ये एक पार्ट है बीच में जो इस पार्ट तक मुकम्मल कारपेटिंग हो चुकी है, जिसकी मैं वीडियोज़ टाइम अगेन बना चुका हूँ। इस पार्ट से लेके इस पार्ट तक अभी थोड़ी सी आपकी सोसाइटी के पास लैंड के इश्यूज़ हैं, जब वो रिजॉल्व होंगे तो definitely the things will get more and more better for the members, for the end users. ये तो होगी इसकी ओवरऑल प्लॉट वाइज सारी डिस्क्रिप्शन। अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी प्लॉट के चार साइड्स की कि नॉर्थ साइड पे इसके सेक्टर के बनता है डॉक्टर एनक्लेव और प्लस उसके साथ आगे इंटरचेंज का रास्ता जाता है। ईस्ट साइड पे 400 फुट रोड है और 400 फुट रोड के अपोजिट साइड पे दो सौ बावन कनाल की मस्जिद, two fifty two point zero four kanal mosque and golf course, the most expensive properties in capital smart city. And अगर वेस्ट साइड की बात करें, वेस्ट साइड पे 180 फीट वाइड रिंग रोड और रिंग रोड से पहले जो वेस्ट ही आता है, इन प्लॉट का वेस्ट आता है, इन प्लॉट का ईस्ट आता है, linear park, linear park, mosque and junior school. अगर हम बात करें साउथ साउथ साइड पे तो पीछे एक सौ अस्सी foot road and divider road between, इसे ढोक छच रोड भी कहते हैं और ये पब्लिक रोड है, ये ऐसे ही रहेगा। इसके पीछे ई ब्लॉक है और इसके बाद सेक्टर डी और ई है, ये डिवाइडर रोड है। These are the four sides of capital smart city sector F. ये ओवरऑल सेक्टर एफ की तमाम डिटेल्स थी। Again back to real time footage, इस वक्त हम स्क्रीन में दोबारा सेक्टर एफ की ग्राउंड व्यू देख सकते हैं। मैंने जैसे वीडियो के स्टार्ट में बात की थी कि ये वीडियो जो है नाइन्थ ऑफ july 2023 की अपडेटेड फुटेज है। तो जिन मेंबर्स के पास इन्वेस्टमेंट है capital smart city में और स्पेसिफिकली इस एरिया में, तो they will get to know the better understanding of the site के इस वक्त साइट की अपडेटेड स्टेटस क्या है, अपडेटेड डेवलपमेंट क्या है, साइट पे गोल्फ कोर्स की साइड पे कितना काम हो रहा है, सेक्टर एफ में कितना काम हुआ है, चार सौ फुट रोड पर कितना काम हुआ है और उसके साथ साथ नेबरिंग एरियाज़ हैं वहाँ पर कितना काम हुआ है। So viewers this was it from today. अगर आपको capital smart city Lahore smart city में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।